कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, बिटकॉइन का प्राइस काफ़ी हद तक झूल रहा है 25,800 से लेके 26,300 डॉलर के आसपास। मतलब पूरे दिन के अंदर हम देखें तो 200-500 डॉलर के आसपास मार्केट रिएक्शन कर रही है, ज़्यादा नहीं कर रही है। ये पहली बार नहीं हो रहा है, इससे पहले भी मार्केट में काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि मार्केट ठंडा पड़ जाए। यहाँ पर हम थोड़ा प्रीवियस बातें करेंगे तो जब बिटकॉइन का प्राइस आया था 16,200 और वहाँ से मार्केट कुछ चलती थी सत्रह हज़ार डॉलर के आसपास, मतलब 500-700 डॉलर का मोमेंट लेते लेते मार्केट कुछ 15 से 20 दिन साइडवेज रिएक्शन हुए। वहाँ पे हमें लगता था कि मार्केट में वॉल्यूम खाली हो गया है, मार्केट और गिर जाएगा। उसी तरीके से मामला यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अभी 3, 6 और 9 दिन हो चुके, मार्केट काफ़ी यहाँ पर साइडवेज देखने को मिल रहा है। इतना मार्केट को साइडवेज देखने के बाद लोगों के दिमाग में आ रहा है, कमेंट्स भी मैं पढ़ रहा हूँ, वहाँ पर लोग ये कह रहे हैं कि सागर भाई ये बिटकॉइन दस हज़ार डॉलर जाएगा क्या, पंद्रह हज़ार जाएगा। कुछ कुछ लोग ये कहते हैं कि दस हज़ार चला जाएगा, पता ही नहीं चलेगा। तो बिटकॉइन का प्राइस उतने आसानी से आप दस हज़ार पंद्रह हज़ार डॉलर प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो। मैं कहता हूँ पच्चीस हज़ार डॉलर से भी बिटकॉइन नीचे अभी जाने के लिए रेडी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जैसे मार्केट आती है पच्चीस के आसपास सीधा यहाँ पर बाइंग बन रहा है, सीधा सीधा बाइंग बन रहा है। यहाँ पर पच्चीस से नीचे मार्केट तब भी जाएगी जब बड़ा कोई नेगेटिव न्यूज़ अगर मार्केट के अंदर प्ले होता है तो। जैसे लूना कोलेप्स हो गया, ऐसा न्यूज़, एफ टी एक्स कोलेप्स हो गया, ऐसा कोई न्यूज़ बड़ा आता है तो पच्चीस सौ पार करेगा, वरना मुझे नहीं लगता कि मार्केट अभी इन दिनों के अंदर पच्चीस को पार करेगा। हाँ, ऐसा हो सकता है यहाँ पर मार्केट वीक मारे चौबीस आठ सौ के आसपास, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। बट मार्केट में आप ये बातें करते हो कि काफ़ी हद तक गिरेगी, मुझे अभी नहीं लगता है मार्केट। हाँ, यहाँ पर थोड़ा बहुत साइडवेज रहेगा, अब देखते हैं कौन से मूवमेंट आते हैं। अभी मार्केट यहाँ पर साइडवेज होकर वन साइड एनालिसिस जो कि प्रीवियस टाइम देखे कि मार्केट यहाँ से धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट हो सकती है, अगर ये लेवल को ये सस्टेन कर सकती है तब की बात है। और सस्टेन करेगी, अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं आएगी तो मार्केट यहाँ पर काफ़ी हद तक सस्टेन हो जाएगी, क्योंकि एक ऐसा लेवल है, कोई उतना बड़ा नेगेटिव न्यूज़ नहीं आता है तब तक ये छब्बीस वाला जो लेवल है वो टूटने के लिए रेडी नहीं होता है। प्रीवियस टाइम छब्बीस वाला लेवल तब टूटा था जब लूना कोलेप्स हो गया था। लूना कोलेप्स हो गया था, इसलिए ये लेवल को ब्रेक डाउन कर दिया था बड़े लेवल के साथ। फिर यहाँ पर ऐसे जिगजैग हुई, फिर एफ टी एक्स कोलेप्स हो गया। तो ये पच्चीस से नीचे का जो एरिया है वो काफ़ी हद तक फियर जब क्रिएट हो, मतलब कि उतने बड़े पैनिक करने वाले न्यूज़ आए तो फिर मामला गड़बड़ है। ये छोटा सा अपडेट है। अभी यहाँ पर मार्केट के लिए जो सपोर्ट भी है चौबीस आठ सौ पच्चीस हज़ार डॉलर मेजर सपोर्ट एरिया यहाँ पर बैठा हुआ है। अब न्यूज़ के बारे में बात करेंगे तो न्यूज़ जैसे आपको पता होगा कि हांगकांग ने एक अनाउंसमेंट किया था, हांगकांग सिक्योरिटीज रेगुलेटर्स ने, कि हम जो क्रिप्टो लाइसेंस जो एप्लीकेशन है उसको एक्सेप्ट करेंगे एक जून दो हज़ार तेईस से। मतलब कि एक जून काफ़ी टाइम से जा चुका है, एक जून तो काफ़ी टाइम पहले की बात है, ये न्यूज़ आया था कि हम लाइसेंस वगैरह उसको एक्सेप्ट करेंगे। और हांगकांग मतलब कि आप जानते हो कि ऐसी न्यूज़ से मार्केट के अंदर काफ़ी पॉजिटिव माहौल भी हमें देखने को मिला।
तो नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें तो हांगकांग जो है, Hong Kong financial secretary blockchain tech को सपोर्ट करती है। उसी के साथ साथ अभी इन दिनों के अंदर हमें ये सुनने को भी आ रहा है कि जो डेवलपमेंट है उसके अंदर एडिशनल फंडिंग भी एक करती है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करेंगे, जैसे लाइसेंस की बात की थी तो एक एक्सचेंज को यहाँ पर लाइसेंस के साथ एक एक्सचेंज लाइव हो चुका है, उसको लाइसेंस भी मिल चुका है। उसका नेम है हैश की एक्सचेंज, वो लाइव हो गया है लाइसेंस के साथ। तो अपने आप में ये भी एक बड़ी बात हो जाती है हांगकांग की तरफ से जब न्यूज़ आते हैं, मतलब कि काफ़ी पॉजिटिव बातें बनती है, तो ये वाली अभी न्यूज़ मार्केट के अंदर फैल रही, मतलब कि जो हांगकांग ने यहाँ पर वेलकम भी किया है हैश की एक्सचेंज और लाइव हो गया है और लाइसेंस भी उसको मिल चुका है। तो आगे और भी एक्सचेंज को यहाँ पर लाइसेंस मिलने की पॉसिबिलिटी है। नेक्स्ट यहाँ पर शिबा इनु के लिए कुछ फर्ड था, मतलब कि उस नेगेटिव न्यूज़ बनी थी जब इसका ब्लॉकचेन लाइव हुआ था उन टाइम के अंदर शिबा इनु का जो इथेरियम ब्रिज है लेयर टू वो रुक गया था। तो यहाँ पर अगेन यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़ आ जाती है कि शिबा इनु डेवलपर्स यहाँ पर जो रीओपन करते हैं Ethereum bridge layer two net. Next यहाँ पर बात करेंगे वीजा एंड मास्टर कार्ड ने बाइनेंस को छोड़ दिया है। तो एक्सपर्ट का ऐसा कहना है कि बाइनेंस से इसे कोई नहीं फर्क पड़ेगा, मतलब कि वीजा एंड मास्टर कार्ड ने जैसे यहाँ पर मोड़ लिया है कि हम बाइनेंस के साथ काम नहीं करेंगे, पहले वो बाइनेंस को सपोर्ट करते थे, बट एक्सपर्ट ऐसे कह रहे हैं कि इससे बाइनेंस को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। ये तो कुछ भी नहीं है, बाइनेंस ने इससे पहले काफ़ी बड़ी बड़ी नेगेटिव बातें देखी है, काफ़ी बाइनेंस के सामने ऐसी चुनौती आई भी है, बट उसका सामना हर बार बाइनेंस करता आ रहा है। तो ये तो छोटी मोटी बात है, एक्सपर्ट का ऐसा कहना है कि वीज़ा एंड मास्टर कार्ड। अब यहाँ पर इतने न्यूज़ बन जाते हैं, जैसे हम हांगकांग की बात करें तो हांगकांग की तरफ से पॉजिटिव दो न्यूज़ अपडेट है। हांगकांग के फाइनेंशियल सेक्रेटरी सपोर्ट करते हैं ब्लॉकचेन टेक को, साथ साथ एडिशनल फंडिंग भी करेंगे इसके डेवलपमेंट के लिए। सेकंड बात है कि है इसकी जो एक्सचेंज है वो लाइव हो चुका है हांगकांग के अंदर लाइसेंस के साथ। वीज़ा एंड मास्टर कार्ड दूर होने से बाइनेंस को कोई फर्क नहीं पड़ता। शिबा इनु का लेयर टू नेटवर्क जो blockchain Ethereum bridge to layer two network के अंदर जो ब्रिज का काम करता था वो रीओपन हो चुका है। बिटकॉइन का प्राइस 26,100 डॉलर के ऊपर आ चुका है। उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ आया होगा। वीडियो को लाइक करना और फोकस करना पच्चीस हज़ार डॉलर के ऊपर। उससे नीचे बड़ा कैंडल ऐसे आसानी से क्लोजिंग नहीं होगा, वन साइड बता रहा हूँ। जब तक कोई बड़ा नेगेटिव न्यूज़ नहीं आएगा तो ये भूल जाओ दस पंद्रह हज़ार डॉलर मुझे नहीं लगता कि आएगा मार्केट। मिलते हैं वीडियो के साथ।